जय हिंद गाइस, स्वागत है आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। तो गाइस ये आपकी जीके की पाँचवें नंबर की क्लास है और हम आपके सामने लेके सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन हाजिर है। तो वीडियो को लाइक जरूर कर ले और चैनल को सब्सक्राइब कर ले नए साथी, और बेल आइकन को जरूर दबा दे ताकि आप तक सबसे पहले वीडियो पहुंचे और संपूर्ण लेटेस्ट अपडेट आपको मिलती रहे। चलिए गाइस स्टार्ट करेंगे जीके का सेशन और पहला क्वेश्चन आपके सामने है। जैसे यहाँ पे बता दूं मैं कि ये जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं आपको, ये बिल्कुल एग्जाम में पूछे गए पैटर्न के आधार पे है। देन यहाँ पे पूरे जीके के क्वेश्चन आपको करवाए जाएंगे जो कि एग्जाम में पूछे जाएंगे। स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, मध्य प्रदेश को कब संपूर्ण समर्थित राज्य का स्थान दिया गया? बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है गाइस, ऑप्शन आपके सामने है, कमेंट जरूर करना है। तो आपको यहाँ पे इसका सही उत्तर याद में रखना है। आपका जो मध्य प्रदेश राज्य है वो कब, यानी कब इसकी स्थापना हुई थी, ये आपको ध्यान में रखना है। ओके, तो गाइस यहाँ पे मध्य प्रदेश राज्य को जो राज्य का दर्जा मिला या पूर्ण समर्थित राज्य बना, वह कब बना, ये आपको ध्यान में रखना है। ये बना आपका 1 नवंबर 1956 को राज्य बना मध्य प्रदेश। देन गाइस यहाँ पे एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट आपको ध्यान में रखना है कि जो मध्य प्रदेश है उसका पुनर्गठन कब हुआ। पुनर्गठन कब हुआ तो उसका पुनर्गठन हुआ 1 नवंबर 2000 को। कब गाइस? आपको क्वेश्चन पूछेगा अगर पुनर्गठन कब हुआ तो आपको बताना है 1 नवंबर 2000 को पुनर्गठन हुआ मध्य प्रदेश का। देन आपकी 1 नवंबर 1956 से पहले जो मध्य प्रदेश की राजधानी थी वो क्या थी गाइस? तो वो नागपुर थी। ध्यान दीजिएगा, 1 नवंबर 1956 से पहले मध्य प्रदेश की राजधानी नागपुर थी। देन उसके बाद 1 नवंबर 1956 को आपकी राजधानी क्या बनी? भोपाल बनी। ओके गाइस, ये पॉइंट भी आप लोग नोट डाउन कर लीजिएगा। देखिए एक क्वेश्चन से आप लोगों को इतने फैक्ट बता दूंगा कि क्वेश्चन आपके एक भी एग्जाम में मिस नहीं होंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते गाइस। सेकंड नंबर का क्वेश्चन है आपका, और ये क्वेश्चन आपका बार-बार रिपीट हो रहा है और बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है। क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला कौन सा है? तो गाइस आप सभी साथियों को मालूम है कि मध्य प्रदेश का सबसे विकासशील जिला, जो विकासशील जिला और सबसे बड़ा जिला है वह आपका है छिंदवाड़ा। ओके गाइस, तो यहाँ पे आप लोगों के लिए, आप लोगों के लिए एक होमवर्क है कि आप लोग इसका कमेंट जरूर करें कि जो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है क्षेत्रफल की दृष्टि से छिंदवाड़ा, उसका क्षेत्रफल कितना है। तो कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा कि मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना है, क्योंकि एग्जाम में अगर पूछ लिया जाएगा तो आपको याद रहना चाहिए। तो आप लोगों के लिए ये आपका होमवर्क रहेगा कि आप कमेंट करें छिंदवाड़ा का क्षेत्रफल कितना है। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए तीसरे नंबर का क्वेश्चन,
मैं ऑपरेशन करवाऊँगा ना शुक्रवार को एक
क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश है भारत का सबसे बड़ा राज्य, दूसरा सबसे बड़ा राज्य या छठा सबसे बड़ा राज्य या तीसरा सबसे बड़ा राज्य। तो गाइस यहाँ पे आप सभी साथियों को ध्यान में रखना है कि जो मध्य प्रदेश है वह क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का दूसरा सबसे बड़ा राज्य है।
और
तो गाइस यहाँ पे पहला राज्य कौन सा है सबसे बड़ा भारत का, तो वह राजस्थान है।
लोटा लगा उसमें
ओके गाइस, आपको ध्यान में रखना है राजस्थान सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का। देन उसके बाद आपके मध्य प्रदेश राज्य का दूसरा स्थान आता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है फोर्थ नंबर का क्वेश्चन गाइस। चलिए, जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर कौन सा है?
चश्मा बारीक लेना
तो गाइस यहाँ आपका सही उत्तर हो जाएगा जो जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा शहर है आपका वह है इंदौर। ओके गाइस, इंदौर आपको ध्यान में रखना है।
कोई काम का नहीं चश्मा लगाया रहेगा तो दिखेगा तो लगाता हूँ बस।
बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। ओके
नहीं तो कोई काम का नहीं चश्मा
चलिए गाइस, आपका अगला क्वेश्चन है पांचवें नंबर का क्वेश्चन,
एक माह के अंदर बाई आँख का वीक होता
मध्य प्रदेश का सबसे प्रसिद्ध अखबारी कागज कारखाना कहाँ पर स्थित है? तो आप सभी साथियों को याद रखना है, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अखबारी कागज कहाँ पे स्थित है? तो गाइस आपके नेपा नगर में स्थित है, ये आपको ध्यान में रखना है। कितनी बार यह क्वेश्चन रिपीट हो चुका है और आगे भी रिपीट होगा। तो गाइस बिल्कुल नोट डाउन नोट डाउन कर लीजिए आप लोग की जो आपका अखबारी कागज कारखाना है वह आपके ने, नेपा नगर में है।
तो तुम्हारे गाँव से वो गई थी
ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए बहुत ही प्यारा सा, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश में नहीं है? छोटा नागपुर, मालवा, बघेलखंड या महाकौशल। तो गाइस इसका सही उत्तर आपको ध्यान में रखना है, जो आपका छोटा नागपुर है वह मध्य प्रदेश में नहीं स्थित है। देन आपका मालवा वाला क्षेत्र कौन सा कहलाता है गाइस? जो नीमच या मंदसौर वाला क्षेत्र हो जाता है, उस साइड वाला क्षेत्र मालवा वाला कहलाता है। देन आपका महाकौशल वाला क्षेत्र है वह जबलपुर वाला क्षेत्र कहला जाता है। ओके गाइस, तो ये आपको याद में रखना है, छोटा नागपुर है आपके मध्य प्रदेश में नहीं है। ओके, देन मालवा, बघेलखंड और महाकौशल, ये तीनों क्षेत्र आपके मध्य प्रदेश में अवेलेबल है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए सेवन नंबर का क्वेश्चन, कौन सा सही युग्म नहीं है? तानसेन, अकबर, कालिदास, मेघदूत, घराना संगीत, उमरिया वसंत महोत्सव। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान में देना है कि जो तानसेन है वह अकबर के दरबार में रहते थे, तो ये बिल्कुल सही है, रिलेटेड है। ओके, कालिदास की जो रचना है वो मेघदूत है, ये भी सही है। और जो घराना है वह संगीत से संबंधित था, ओके, ये भी सही है। देन यहाँ पे आपका गलत क्या है? तो गाइस आपका लास्ट ऑप्शन गलत है, उमरिया वसंत महोत्सव, ये रॉन्ग है। ओके, तो आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए, और गाइस आप सभी साथियों को अगर हमारे वीडियो पसंद आ रहे हो तो कृपया करके वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दे ताकि समय समय पे लेटेस्ट अपडेट मिलते रहे। नए साथी हमारे द्वारा बनाए गए वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। चलिए आठवें नंबर का क्वेश्चन आपके सामने है, निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? और बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन गाइस, इसलिए मैंने जो है राष्ट्रीय उद्यान का टॉपिक एक अलग से आपके लिए बनाया था ताकि ये आपका एग्जाम में पूछा जाने वाला सर्वाधिक मोस्ट टॉपिक है, यानी सर्वाधिक नंबर से यहीं से ही पूछा जाता है आपका राष्ट्रीय उद्यान से। तो देन उस टॉपिक को आप बिल्कुल अच्छे तरीके से लर्न कर ले। ओके, तो आपको क्वेश्चन में पूछा है निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है। तो गाइस यहाँ सभी साथियों को याद रखना है कि मैंने जो पिछली क्लास लाया था आ, नेशनल पार्क से, वहाँ पे बताया था मैंने कि आपका जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है यह उमरिया में स्थित है। देन ये बत्तीस पहाड़ियों से घिरा है आपका बांधवगढ़, और इसमें जो है सर्वाधिक टाइगर पाए जाते हैं, यानी सर्वाधिक बाघों का घनत्व पाया जाता है। ओके, टाइगर नहीं यानी घनत्व पाया जाता है, बाघों का घनत्व पाया जाता है, डेंसिटी। ओके गाइस, देन आपका अगला है यहाँ पे कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका मंडला में पाया जाता है, और माधव राष्ट्रीय उद्यान आपका शिवपुरी में पाया जाता है। तो गाइस आपका बचा कौन सा जो मध्य प्रदेश में स्थित नहीं है, तो वो आपका है जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान। तो गाइस आपको बताया था मैंने पिछली कक्षा में कि जो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है वह आपका कहाँ लोकेटेड है, उत्तराखंड में लोकेटेड है। देन गाइस ये जो जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान है यह भारत का सबसे बड़ा और सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है।
कौन
ओके गाइस, ये आपको ध्यान में रखना है, सबसे पहला राष्ट्रीय उद्यान है जिसकी स्थापना 1936 में हुई थी, उत्तराखंड में है, और इसे नेशनल हेली राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जाना जाता है।
दिया उसने।
इतना तो आप लोगों को गाइस बिल्कुल क्लियर हो गया होगा। बढ़ेंगे हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। चलिए नाइन्थ नंबर का क्वेश्चन है आपका, बहुत ही प्यारा सा और शानदार शानदार क्वेश्चन। ओके, शिवपुरी जिले में कौन सा अभ्यारण्य महान भारतीय सारंग सोहन चिड़िया के लिए प्रसिद्ध है?
कई बार
गाइस देखिए पूरे क्वेश्चन यहाँ पे इतने क्लियर कर देंगे हम लोग कि बिल्कुल एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। तो गाइस यहाँ पे ध्यान में रखना है आपका जो शिवपुरी जिले में है कौन सा अभ्यारण्य है जो महान भारतीय सारंग सोहन चिड़िया के लिए प्रसिद्ध है, तो ये आपका है करेरा पक्षी अभ्यारण्य। ओके गाइस, कहाँ पे? शिवपुरी में। और बार बार बताता हूँ मैं आपको कि शिवपुरी आपकी पर्यटन नगरी कहलाती है। ओके, कौन सी नगरी कहलाती है? पर्यटन नगरी कहलाती है। ओके गाइस, तो ये भी आप लोग ध्यान रखिए, जो एक एक पॉइंट आपको बताया जाता है वो भी ध्यान रखिए, आपके एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका दसवें नंबर का क्वेश्चन है,
गलती चमनलाल की है।
चलिए, माधव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है?
दिया नहीं उसने।
सिद्धि, होशंगाबाद, चंपी या शिवपुरी? तो गाइस इसका सही उत्तर आप सभी साथियों को बता दूं, माधव अभ्यारण्य है आपका, वह आपका शिवपुरी में लोकेटेड है। ओके गाइस, तो बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन में। अगले क्वेश्चन आपका है इलेवन नंबर का क्वेश्चन।
गलती इसकी।
चलिए इलेवन नंबर का क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों की कुल कितनी संख्या है? तो गाइस यहाँ पे सभी साथियों को कंफ्यूज था कि यहाँ पे भी देखिए ऑप्शन में पुराना डाटा दिया हुआ है। तो गाइस अपडेटेड डा, डाटा बता दूं मैं आपको कि मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों और अभ्यारण्यों की कुल कितनी संख्या है। तो गाइस आप ऑप्शन पे ना जाइए, ये पुराना डाटा है, आपको सही डाटा अभी बता रहा हूँ मैं। जो आपके राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या है वह इलेवन हो चुकी है, ओके ग्यारह, और आपके अभ्यारण्य पच्चीस है। ओके गाइस, तो अभी जो दो राष्ट्रीय उद्यान बने हैं वह कौन-कौन से बने हैं वह भी ध्यान में रख लेना चाहिए आपको। ओके, पहला राष्ट्रीय उद्यान नया बना है आपका ओंकारेश्वर, ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान जो कि कहाँ है आपका, खंडवा में है। ओके गाइस, ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान खंडवा में है। देन आपका दूसरा राष्ट्रीय उद्यान बना है वह कौन सा है, तो फॉसिल्स राष्ट्रीय उद्यान। ओके, जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जिसे फॉसिल्स भी कहते हैं, ये आपका कहाँ है, तो डिंडोरी में है। तो ये दोनों राष्ट्रीय उद्यान बने हैं, पहले नौ थे लेकिन अब ग्यारह हो गए हैं। ओके गाइस, तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा, मध्य प्रदेश में अगर राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्यों की कुल संख्या पूछता है तो इलेवन राष्ट्रीय उद्यान और पच्चीस अभ्यारण्य। ओके गाइस, नोट डाउन कर ले, क्लियर हो गया होगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। चलिए अगला क्वेश्चन आपका है, भारत में जो रिजर्व बाघों के उच्चतम घनत्व के लिए जाना जाता है। देखिए अभी आप लोगों से चर्चा किया था गाइस, तो ये आपका कौन सा है गाइस, तो ये आपको ध्यान में रखना है, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। ओके, बाघों के सर्वाधिक घनत्व के लिए जाना जाता है। देन पन्ना राष्ट्रीय उद्यान आपका छतरपुर में है। ओके गाइस, यह भी आपको ध्यान में रखना है। पेंच वन्य जीव अभ्यारण्य सिवनी और छिंदवा छिंदवाड़ा वाले क्षेत्र में पड़ता है। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए देखिए ये जो है आपके बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, फॉसिल्स नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? तो गाइस ये ये है आपके जो आपके जो दो नए राष्ट्रीय उद्यान बने थे उनमें से एक यह है फॉसिल्स नेशनल पार्क, जो कि कहाँ है आपका, बताया था मैंने आपको, डिंडोरी में है। ओके, यहाँ पे जो राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पे पुराने जीवाश्म है उन्हें संरक्षित किया गया है। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर।
महीना छः महीने के
अगला क्वेश्चन आपका है फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन।
गाड़ी चलाने में डर लगता है।
चलिए फोर्टीन नंबर का क्वेश्चन, विश्व में कौन सा राष्ट्रीय पार्क बंगाल टाइगर की उच्चतम घनत्व के लिए प्रसिद्ध है? देखिए तरीका बदल गया है पूछने का, लेकिन आ, इसका उत्तर भी वही होगा। बाघों का सर्वाधिक घनत्व भी पूछे या पूछे कि विश्व में कौन सा राष्ट्रीय पार्क बंगाल टाइगर की उच्चतम घनत्व के लिए, देखिए कितना बड़ा क्वेश्चन बन जाता है। अब विश्व में पूछ लिया है, विश्व में कौन सा राष्ट्रीय पार्क बंगाल टाइगर की उच्चतम घनत्व के लिए प्रसिद्ध है? तो गाइस इसका सही उत्तर आपको याद है, मैं पिछले बार भी यह क्वेश्चन ला चुका हूँ, तो बांधव राष्ट्रीय उद्यान, ओके गाइस उमरिया में लोकेटेड है। देन कुछ राष्ट्रीय उद्यान है जैसे माधव राष्ट्रीय उद्यान, तो ये कहाँ पे आपका, तो आपको ध्यान में रखना है शिवपुरी में है। देन आपका वन विहार कहाँ है, तो भोपाल में स्थित है। ओके गाइस बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका फिफ्टीन नंबर का, महेश्वर से बहने वाली नदी का नाम बताइए। तो गाइस आप सभी साथियों को बता दूं नर्मदा नदी महेश्वर से बहती है। ओके देन गाइस आपको यह भी ध्यान में रखना है कि नर्मदा नदी सबसे बड़ी नदी है मध्य प्रदेश की।
ये क्या हुआ है तुम
ओके गाइस इसको रेवा के नाम से भी जाना जाता है।
दस दस
ओके बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन है,
बोला इतना आता है दे देगा।
मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो गाइस देखिए अभी बताया था आपको मैंने, क्वेश्चन रिपीट हो गया, नर्मदा नदी सबसे बड़ी नदी है, आपको ध्यान में रखना है। ओके बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है सेवेंटीन नंबर का, नर्मदा नदी का स्रोत कहाँ से है, यानी निकलती कहाँ से आपकी, तो आपको ध्यान में रखना है अमरकंटक के अनूपपुर जिले से निकलती। ओके गाइस देन अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए एटीन नंबर का क्वेश्चन, नर्मदा और ताप्ती दोनों बह कर जाती है मन्नार की खाड़ी में, खंबात की खाड़ी में, चिल्का झील में या रायसेन में। ओके रायसेन आड़ में। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है। ओके आपका जो भारत है, ओके गाइस कुछ इस प्रकार से मैप है, ओके ध्यान में रखना है। ओके ये आपका मध्य प्रदेश आई मीन भारत का मैप है।
एक साथ दे के नहीं होता एक साथ दे दूँ।
ओके गाइस तो आपके जो इस साइड में आपकी खंबात की खाड़ी है, ओके गाइस ध्यान में रखना है। तो यहाँ जो है आपकी नर्मदा नदी इस तरह बहती हुई आती है और गुजरात के भरूच से कहाँ खंबात की खाड़ी में चली जाती है। देन आपकी बैतूल से निकलती गाइस कौन सी नदी, बैतूल से निकलती आपकी, ओके बैतूल से ताप्ती नदी निकलती है और वो भी आपकी पैरेलल, यानी ये दो नर्मदा नदी और ताप्ती नदी दोनों एक दूसरे के समांतर बहते हैं और खंबात की खाड़ी में जाके मिल जाते हैं। ओके ये आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 19 नंबर का क्वेश्चन, सोन नदी सीधे किसमें मिलती है, ब्रह्मपुत्रा में, कृष्णा में, गोदावरी में या गंगा में? तो गाइस इसका सही उत्तर क्या होगा आपका, जो आपकी सोन नदी है वो सीधे कहाँ मिलती है, तो गंगा में मिलती है। ओके गाइस ये आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 20 नंबर का क्वेश्चन, नर्मदा, ताप्ती और माही नदियाँ पश्चिम की ओर बहती हुई खालिस्तान में मिलती है। चलिए फिर से बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, अरब सागर में मिलती है, हिंद महासागर में या बंगाल की खाड़ी में? तो गाइस आप सभी साथियों को अभी मैप के द्वारा बताया था कि इस साइड आपकी क्या है,
मेन मालिक से बात
खंबात की खाड़ी और यहाँ पे अरब सागर है। तो गाइस कहाँ पे मिलेगी आपकी जो तीनों नदियाँ, तो आपको ध्यान में रखना है आपके अरब सागर में। ओके, खंबात की खाड़ी में और अरब सागर में। ओके,
आना नहीं आना नहीं।
तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका नर्मदा और ताप्ती और माही नदियाँ कहाँ मिलती है, तो अरब सागर में मिलती है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, किस स्थान पर बेतवा नदी यमुना से मिलती है? हमीरपुर, उज्जैन या शाजापुर या मान में? तो गाइस ये आपको ध्यान में रखना है, आपके हमीरपुर में मिलती है आपकी यमुना नदी। ओके, बेतवा नदी यमुना से, ओके, हमीरपुर में मिलती है। 22 नंबर का क्वेश्चन देखते हैं गाइस यहाँ पे। चलिए 22 नंबर का क्वेश्चन है आपका, वह नदी जो मध्य प्रदेश से निकलकर राजस्थान जाती है और पुनः पुनः मध्य प्रदेश में प्रवेश करती है। तो गाइस यह कौन सी नदी है आपकी, तो आपको ध्यान में रखना है ये चंबल नदी है। ओके गाइस, एक नदियों से भी वीडियो आपके लिए लाया, लाया जाएगा गाइस। ओके, पूरा संपूर्ण नदियों के बारे में यहाँ पे आपको करवाया जाएगा। चलिए, मध्य प्रदेश के सबसे पुराने बांधों में से एक है पगारा बांध, इंदिरा सागर, सरदार सरोवर या रिहंद बांध। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है सबसे पुराना आपका पगारा बांध है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 24 नंबर का क्वेश्चन। चलिए, जब आप मध्य प्रदेश में यात्रा करते हैं तो मुरम नाला आपको कहाँ मिलता है? तो गाइस आपके बालाघाट डिस्ट्रिक्ट में मिलता है आपका मुरम नाला। ओके, आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 25 नंबर का क्वेश्चन, इंदिरा सागर मूल रूप से एक खालिस्तान परियोजना, सिंचाई, बाढ़, बहुउद्देशीय या पनबिजली परियोजना। तो कौन सी परियोजना है, तो आपको ध्यान में रखना है ये एक मल्टीपर्पस योजना है। ओके, कैसी मल्टीपर्पस योजना है, यानी बहुउद्देशीय परियोजना है। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन आपका है 26 नंबर का क्वेश्चन, मान खालिस्तान नदी की सहायक नदी है, नर्मदा, चंबल, गोदावरी या यमुना। तो गाइस यहाँ पे मान नदी किसकी सहायक नदी है, आपको ध्यान में रखना है, आपके नर्मदा की सहायक नदी है। और नर्मदा की टोटल कितनी 41 सहायक नदियां हैं, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ओके गाइस, चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 27 नंबर का क्वेश्चन। 27 नंबर का क्वेश्चन आपका है, मध्य प्रदेश में सबसे अधिक पन बिजली उत्पन्न करने वाली परियोजना कौन सी है? यानी पानी से जो बिजली अधिक उत्पादन किया जाता है वह कौन सी परियोजना है? इंदिरा सागर, मानसागर या पगारा बांध या कुंडालिया डैम। तो यहाँ पे इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा मल्टीपर्पज परियोजना इंदिरा सागर परियोजना। ओके, बहुउद्देशीय परियोजना है ये, और ये सबसे अधिक पन बिजली उत्पन्न करने वाली परियोजना है। इंपॉर्टेंट है, नोट्स कर ले। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, गुलाब सागर बांध किस जिला में है? शाहपुरा, सीधी, चंबल घाटी या बंजार जिला? तो आपको ध्यान में रखना है आपका जो गुलाब सागर बांध है वह कहाँ स्थित है? आपके सीधी जिले में स्थित है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए, कुंडालिया परियोजना विवादास्पद है क्योंकि ये मध्य प्रदेश में सूखा लाएगा, खेती की वृद्धि का कारण होगा, जमीन का बड़ा हिस्सा डूब जाएगा या भूकंपी क्षेत्र में भूकंप आ जाएगा। तो गाइस इसका मेन कारण क्या है, रीजन की जो आपकी कुंडालिया परियोजना है वह विवादास्पद है। तो आपको ध्यान में रखना है कि ये जो अगर कुंडालिया परियोजना है ये विवादास्पद क्यों रही है, क्योंकि जमीन का बड़ा हिस्सा डूब जाता है इससे। ओके, ये आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है थर्टी नंबर का क्वेश्चन। चलिए यहाँ पे ऊपर ले जा लेते हैं क्वेश्चन को। चलिए, संजय सागर और रेहती में क्या समानता है? दोनों एक ही नदी पर बने बांध है, दोनों एक ही जिले में स्थित बांध है, दोनों प्रमुख सिंचाई परियोजना, दोनों निजी परियोजना है। तो गाइस आपको ध्यान में रखना है कि दोनों में जो समानता है वो दोनों एक ही जिले में स्थित है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए अगर गाइस हमसे कोई गलती हो जाती है तो आप कमेंट करके हमें बता दें, हम वो गलती यहाँ पे करेक्ट करवा लेंगे। ओके, गलती सभी से होती है। बरारी, नीमखेड़ा, रिच्छन और केसरी ये सभी विंध्य पर्वतमाला में उत्पन्न होने वाली नदियां हैं, चंबल की सहायक नदियां हैं, नर्मदा की उपनदियां है या ऊपरी बेतवा के बांध है। तो इसका सही उत्तर आपका होगा ऊपरी बेतवा के बांध है ये। बरारी, नीमखेड़ा, रिच्छन और केसरी ये सभी बांध है और कहाँ के? ऊपरी बेतवा के बांध है। गाइस अगर गलती होती है तो हम यहाँ पे पूरी तरह आपको सुधारने की कोशिश करेंगे अपने तरफ से और पूरी तरह आपको सही डाटा यहाँ पे एक्चुअल देने की कोशिश की जाएगी। ओके गाइस, चलिए बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। बत्तीस नंबर का, थर्टी टू नंबर का क्वेश्चन यहाँ पे पचमढ़ी किस जिले में स्थित है? तो गाइस यहाँ पे ध्यान में रखना है आपको, पचमढ़ी आपका होशंगाबाद डिस्ट्रिक्ट में स्थित है। और देन यहाँ पे आपका जो है पहला हिल स्टेशन यानी प्रमुख हिल स्टेशन है ये मध्य प्रदेश का प्रमुख हिल स्टेशन और पहला हिल स्टेशन कहलाता है। दूसरा आपका अमरकंटक है हिल स्टेशन, ये भी आपको ध्यान में रखना है। ओके, और पचमढ़ी को आपकी ग्रीष्मकालीन राजधानी भी कहा जाता है, ग्रीष्मकालीन राजधानी भी कहा जाता है। यहीं पे ही आपकी जो है पचमढ़ी में पांडव गुफा पाई जाती है। कौन सी पांडव गुफा पाई जाती है? जहाँ पे पांडव ने समय बिताया था। ओके, जो चौदह साल का वनवास हुआ था उसमें यहाँ पे पांडवों ने पचमढ़ी में ही बिताया था समय, कुछ समय पांडव गुफा में। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन। चलिए, थर्टी थ्री नंबर का क्वेश्चन है गाइस, यहाँ पे इंदौर में स्थित हवाई अड्डे का नाम क्या है? धन्ना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, राजा सिंधिया अंतर्राष्ट्रीय हवा हवाई अड्डा, राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा या देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा। तो गाइस इसका सही उत्तर आपको ध्यान में रखना है, जो आपका देवी अहिल्याबाई होलकर हवाई अड्डा है अंतर्राष्ट्रीय, वह आपका इंदौर में स्थित है। ओके, देन आपका राजा भोज कहाँ है? तो भोपाल में। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए कौन सा युग्म सही नहीं है? जबलपुर गनगेरिज गनगेरिज फैक्ट्री, चंदेरी सिल्क, पन्ना महोत्सव, भिलाई स्टील प्लांट। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, आपका थर्ड नंबर का ऑप्शन गलत है। ओके, यहाँ पे आपकी जबलपुर में गन गनगेरिज फैक्ट्री है, आपको ध्यान में रखना है। और चंदेरी सिल्क के लिए जाना जाता है, यानी यहाँ के जो सिल्क है रेशम, उनसे साड़ियाँ बुनी जाती है। ओके, यहाँ पे चंदेरी की साड़ी और महेश्वर की साड़ी काफ़ी प्रसिद्ध है गाइस, ये आपको ध्यान में रखना है। और ये खरगोन, खरगोन में पाया जाता है। ओके, महेश्वर और चंदेरी दोनों खरगोन में है। ओके, देन यहाँ पे भिलाई में स्टील प्लांट है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। लेकिन यहाँ पे ये जो पन्ना है, यहाँ पे महोत्सव नहीं है गाइस। यहाँ जो पन्ना इस फेमस है वो आपके हीरा उत्पादन के लिए फेमस है। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका थर्टी फाइव नंबर का क्वेश्चन है। चलिए, बुंदेलखंड वंश के शाही उद्यान और ग्रीष्मकालीन महल को क्या कहा जाता है? बुंदेलखंड वंश के शाही उद्यान और ग्रीष्मकालीन महल को क्या कहा जाता है? रॉयल महल, भगोरिया, फूलबाग, बुंदेलखंड बाग। तो इसका सही उत्तर आपका होगा फूलबाग। ओके, क्या कहा जाता है? फूलबाग कहा जाता है। बुंदेलखंड वंश के शाही उद्यान और ग्रीष्मकालीन महल को फूलबाग कहा जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका थर्टी सिक्स नंबर का क्वेश्चन है। ओके, मध्य प्रदेश का दूसरा उच्चतम स्थान कौन सा है? मध्य प्रदेश का दूसरा उच्चतम स्थान यानी हिल स्टेशन कौन सा है? Okay guys, highest point, okay hill station नहीं, हाईएस्ट पॉइंट कौन सा है? पचमढ़ी, चौड़ागढ़, मार्गी या बड़ा तालाब। ओके, तो आपका चौड़ागढ़ आपको ध्यान में रखना है, चौड़ागढ़ आपका मध्य प्रदेश का दूसरा सबसे ऊंचा स्थान है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखते हैं थर्टी सेवन नंबर का। ओके, निम्न में से कौन सा संग्रहालय जिसमें सोने से रंगा दरबार हॉल है जो बहुत ही आकर्षक है? महाराजा जीवाजी राव सिंधिया संग्रहालय, पुरातत्व संग्रहालय खजुराहो, नवगंज में धुबेला राज्य संग्रहालय या भारत भवन। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है, आपका जो महाराज महाराजा जीवाजी राव सिंधिया का संग्रहालय है वो बहुत ही आकर्षक है। क्यों है ऐसा? तो उसमें जो संग्रहालय में है आ, सोने से रंगा दरबार हॉल है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका थर्टी एट नंबर का क्वेश्चन है। ओके, चलिए, भगोरिया एक बसंत त्यौहार है, ग्वालियर के भीतरी भाग की एक जनजाति है, चंदेल शासकों के कला का एक प्रकार है, मार्गी में स्थित गुफा मंदिर है। तो गाइस इसका सही उत्तर आपको ध्यान में रखना है, बसंत एक क्या है, तो बसंत त्यौहार है। ओके,
कपल भैया।
तो गाइस आपका क्वेश्चन था कि भगोरिया त्यौहार है, ग्वालियर के भीतरी भाग की एक जनजाति है, चंदेल शासकों ओ ओ ओ ओ ओके ओके गाइस यहाँ फिर से रिपीट करना पड़ेगा मुझे क्वेश्चन। आपका जो क्वेश्चन है वो है आपका कि भगोरिया एक बसंत त्यौहार है, ग्वालियर के भीतरी भाग की एक जनजाति है, चंदेल शासकों के कला का एक प्रकार है, मार्गी में स्थित गुफा का मंदिर है। तो आपको ध्यान में रखना है आपका जो भगोरिया है वह एक बसंत त्यौहार है। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन। चलिए थर्टी नाइन नंबर का क्वेश्चन क्या है, भारत में बारह ज्योतिर्लिंग है, उनमें से दो मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन गाइस। ओके, तो आपको ध्यान में रखना है, ये आपका देखिए आपके जो बारह ज्योतिर्लिंग है भारत में, उनमें से दो आपके कहाँ है, मध्य प्रदेश में स्थित है, और ये, ये दोनों कहाँ स्थित है गाइस, तो आपके एक है उज्जैन में और दूसरा एक ओंकारेश्वर। ओके, ओंकारेश्वर में है। तो कौन कौन सा, एक तो महाकालेश्वर, महाकालेश्वर ज्योतिर्लिंग और एक ओंकारेश्वर ज्योतिर्लिंग, ये दोनों आपके हैं मध्य प्रदेश में। तो महाकालेश्वर आपका उज्जैन में आ जाता है और ओंकारेश्वर आपका खंडवा में। ओके, तो ये दोनों मध्य प्रदेश में स्थित है ज्योतिर्लिंग। ओके, आपको ध्यान में रखना है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है फोर्टी नंबर का क्वेश्चन। चलिए फोर्टी नंबर का क्वेश्चन आपका है, सुंदर महल प्रतीक है राजकुमार ध्रुवभजन और उनकी प्रेमिका के प्रेम का, हिंदुओं और मुसलमानों के बीच एकता का, कलिंग पर अशोक की जीत का, या बुंदेलखंड शासकों के ग्रीष्मकालीन राजधानी का। तो इसमें से सही उत्तर आपका क्या होगा, जो सुंदर महल प्रतीक है वह किसका है गाइस, तो आपको ध्यान में रखना है किसका प्रतीक है वह, राजकुमार ध्रुवभजन और उनकी प्रेमिका का प्रतीक है सुंदर महल। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है फोर्टी वन नंबर का क्वेश्चन। ओके, मध्य प्रदेश में सबसे बड़ी जनजाति है, बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन, तो आपको ध्यान में रखना है जो आपकी मध्य प्रदेश में सबसे बड़ी जनजाति है वो गोंड है। ओके गाइस, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, प्रसिद्ध गायक तानसेन कहाँ से थे? तो आपको ध्यान में रखना है आपका जो प्रसिद्ध गायक तानसेन था वह आपका ग्वालियर से संबंधित है। देन ये अकबर के अकबर के नवरत्नों में शामिल थे। और ये जो है तानसेन, इनका जो मकबरा है वो मध्य प्रदेश में ग्वालियर में है और सबसे बड़ा मकबरा है मध्य प्रदेश का। पचपन वर्ग किलोमीटर में फैला है इनका मकबरा और मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा मकबरा कहलाता है। देन इनके मकबरे के बाजू में इनके गुरु का भी मकबरा है, यानी मोहम्मद गौस का मकबरा भी ग्वालियर में ही है। ओके, ये नोट डाउन कर ले आप लोग। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका फोर्टी थ्री नंबर का है। ओके गाइस, बस्तर से कांग्रेस पार्टी के विपक्ष के आदिवासी नेता जिनकी 2013 में माओवादी हमले में हत्या कर दी गई थी। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन। बस्तर से कांग्रेस पार्टी के विपक्ष के आदिवासी नेता जिनकी 2013 में माओवादी हमले में हत्या कर दी गई थी, तो ये जो नेता थे आपके वो थे महेंद्र कर्मा। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए, इंदौर में पैदा हुए सबसे लोकप्रिय गायक कौन है? तो ये आपकी स्वर कोकिला लता मंगेशकर जी है। ओके, आपको ध्यान में रखना है गाइस, बहुत ही कहना। देखिए यहाँ पे अगर आपको पूछता कि किशोर कुमार कहाँ पैदा हुए, तो ये आपको ध्यान में रखना है खंडवा में पैदा हुए। ये भी एक संगीतकार है, गायक है और ये एक प्रकार से फेमस गायक है किशोर कुमार भी, देख जो कि खंडवा से रिलेटेड है। अब यहाँ पे आपको पूछा है कि इंदौर में पैदा हुए, तो ये आपके लता मंगेशकर है जो कि लो एकदम लोकप्रिय गायक है और ऐ मेरे वतन के लोगों इन्होंने गाना गाया है। आप सभी साथियों को याद होगा कि ये गाना जब बजता है तो आंखों में आंसू उभर आते हैं गाइस, और बहुत ही अच्छा गाना गाया है इन्होंने, इसलिए इन्हें स्वर कोकिला भी कहा जाता है। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 45 नंबर का, प्रसिद्ध क्रिकेटर राहुल द्रविड़ का जन्म कहाँ हुआ था? ग्वालियर, इंदौर, भोपाल, जबलपुर। बहुत ही अच्छा और शानदार क्वेश्चन। ओके, तो आपको ध्यान में रखना है राहुल द्रविड़ जी का जन्म कहाँ हुआ था, तो ये आपका हुआ था इंदौर में हुआ था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका 46 नंबर का क्वेश्चन है। गाइस अगर आपको क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ना लगे तो स्किप कर दीजिए, लेकिन ये जो क्वेश्चन है ये आपके एग्जाम में पूछे गए ही क्वेश्चनों में से यहाँ पे आपके लिए कलेक्ट किया गया है और बिल्कुल आपके लिए ही इंपॉर्टेंट है। ओके, बी आर अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था? उज्जैन, भोजपुर, साजीपुर, मऊ। तो गाइस यहाँ पे आपको ध्यान में रखना है संविधान निर्माता का जन्म आपका महू में हुआ था। ओके गाइस, ऐसे ऐसे महान विभूतियों का जन्म मध्य प्रदेश में हुआ है। ओके गाइस, आपको ध्यान में रखना है बी आर अंबेडकर का जन्म आपका महू में हुआ था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 47 नंबर का क्वेश्चन, चतुर्भुज मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो आपको ध्यान में रखना है राजा मधुकर ने चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया था। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है, चलिए, भोपाल में पैदा हुए भारत के नौवें राष्ट्रपति कौन है? फखरुद्दीन अली मोहम्मद, शंकर दयाल शर्मा, कैलाशनाथ काटजू या प्रतिभा पाटिल। तो आपको ध्यान में रखना है जो भोपाल में पैदा हुए भारत के नौवें राष्ट्रपति है वह कौन है? आपके शंकर दयाल शर्मा जी है। ओके, नोट डाउन कर ले, स्पेशल है ये आपके लिए। देन आपका 49 नंबर का क्वेश्चन पे आप सभी साथी आ जाएंगे। ओके गाइस, चलिए विषम जोड़ी कौन सी है आपको पहचानना है। जे एस वर्मा कानून या न्याय, किशोर कुमार संगीत या बॉलीवुड, रमेश चंद्र अग्रवाल व्यापार या समाचार पत्र, देन आपके मुश्ताक अली हॉकी या खेल प्रशासन। तो इन क्या है आपकी सही जोड़ी दी है, इनमें से उनसे संबंधित रिलेटेड कार्य या प्रोफेशन के बारे में दिया गया है, इनमें से किसका प्रोफेशन गलत है, मैच नहीं खा रहा है वो, या किनका सही है, तो कौन सी जोड़ी सही है इनमें से ये आपको चूज करके बताना है। तो गाइस इसका सही उत्तर आपका होगा जो आपके मुश्ताक अली है वह हॉकी खेल से संबंधित है। ओके गाइस, ये आपको ध्यान में रखना है। ओ सॉरी सॉरी विषम जोड़ी बोला है, गलत है, तो आपको ध्यान में रखना है कि जो मुश्ताक अली है वो हॉकी खेल प्रशासन, ये आपकी विषम जोड़ी है। ओके, बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन आपका है 50 नंबर का क्वेश्चन, इन सभी में क्या समानता है? शिवेंद्र सिंह रूप, असलम शेर खान और अहमद खान सभी हॉकी खिलाड़ी है, सभी क्रिकेट खिलाड़ी है, संगीतकार है या राजनेता है। तो आपको ध्यान में रखना है ये जो तीनों है, शिवेंद्र सिंह, रूप सिंह और असलम शेर खान और अहमद खान, ये जो है ये सभी खिलाड़ी हॉकी से संबंधित है। ओके, तो गाइस यह थे आज के आपके टॉप 50 जीके के क्वेश्चन। आप सभी साथियों को अगर वीडियो पसंद आया हो तो अधिक से अधिक लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबा दे ताकि आप तक सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो मिलते रहे। और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल की लिंक दे दी गई है जहाँ पे सभी वीडियो डल, डाले जाते हैं और सभी प्रकार की पीडीएफ वहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट दी जाती है। तो चलिए पुनः आपका स्वागत है आपके अपने चैनल STUDENT WAR में। फिर मिलेंगे इसी तरह के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। जय हिंद, थैंक यू।